Hello friends, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ Taj Season 2 के लास्ट एपिसोड्स। पहले मैंने बाकी के एपिसोड्स एक्सप्लेन किए हैं, तो अगर आपने नहीं देखे तो उस वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम हम इस सीरीज का एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हम जानते हैं, सलीम अब अकबर के साथ फाइट करने के लिए तैयार था। उसके पास अपनी सेना थी, लेकिन अभी तक सलीम अनारकली को नहीं भूला। उसे अभी भी यही लगता है कि अनारकली हमेशा उसके साथ ही रहती है। अनारकली उसे जहांगीर नाम देती है। तो वही अबू फजल को दानियल का खत आता है कि उसे मदद की जरूरत है, लेकिन अबू फजल अब दानियल को मदद करना नहीं चाहता। उसके हिसाब से उसे किसी डरपोक बादशाह की जरूरत नहीं है, इसलिए अबू फजल जाकर रुकैया से बात करता है। वो रुकैया को दानियल के बारे में बताता है कि दानियल कहाँ छुपा है। रुकैया भी नहीं चाहती कि दानियल अगला बादशाह बने। रुकैया चाहती है कि अगला बादशाह खुसरू बने, क्योंकि खुसरू की परवरिश रुकैया ने खुद की है, तो वो रुकैया की बात जरूर मानेगा। अबू फजल को भी रुकैया का ये सुझाव पसंद आता है और वो दोनों ही इस बात से एग्री करते हैं। तो वही मेहरुनिसा ये सारी बातें सुन लेती है। वो इन सभी बातों को एक खत में लिखती है और अपने भाई के हाथ से सलीम के लिए भेजती है। अकबर के सिपाही जब हरम का खजाना देखने आते हैं तो खजाना पूरी तरह से गायब था। रुकैया इस बात से खुश थी कि उसका खजाना बच गया, लेकिन सलीम के कुछ लोग रुकैया का खजाना लूट लेते हैं। तो वही अकबर की ताकत अब बहुत ज्यादा बढ़ गई थी, लेकिन वो खुद बहुत कमजोर हो गए थे। दानियल काफी दिनों से छुप कर रह रहा था, इसलिए अकबर डिसाइड करते हैं कि वो खुद ही दानियल को ढूंढेंगे। लेकिन जब वो जा रहे थे तो उन्हें दानियल कहीं पर भी नहीं मिलता। अकबर ने खुसरू को सलीम के साथ समझौता करने के लिए भेजा था, लेकिन खुसरू बस सलीम को मारना चाहता है। उसके हिसाब से सलीम ना तो अच्छा बेटा है ना ही अच्छा बाप। सलीम भी जानता है कि खुसरू उससे नफरत करता है। तब भी सलीम को मेहरुनिसा की वो चिट्ठी मिलती है जिस पर दानियल का पता लिखा था। सलीम जाकर दानियल के सारे सैनिकों को मार देता है। दानियल अकेला ही बचा था और वो काफी डरा हुआ था। सलीम उसे कहता है कि दानियल ने जो कुछ भी किया वो उसे माफ कर सकता था, बस उसे अनारकली को नहीं मारना चाहिए था। लेकिन दानियल आज भी सलीम से बहुत ज्यादा नफरत करता है। उन दोनों में थोड़ी लड़ाई होती है जिसमें दानियल फिर से हार जाता है, लेकिन सलीम दानियल को नहीं मारता। वो उसे उसी तरह छोड़कर वहां से जा रहा था, लेकिन दानियल पीछे से आकर सलीम को मारने की कोशिश करता है, इसलिए सलीम को दानियल को मारना पड़ता है। सलीम को बहुत बुरा लगता है, जिस दानियल से वो बहुत प्यार किया करता था आज उसी के हाथों वो मारा गया। अकबर जब दानियल को मरा हुआ देखता है तो उसे बहुत बुरा लगता है। उसे सलीम पर बहुत गुस्सा भी आता है, लेकिन अब वो सलीम के साथ जंग नहीं करना चाहता।
अकबर पहले अपने दो बेटे खो चुका है और तीसरा बेटा नहीं खोना चाहता, इसलिए वो सलीम के साथ समझौता करने की सोचता है। मेहरुनिसा का भाई अकबर का संदेशा सलीम के पास लेकर आता है। सलीम समझौते के लिए तैयार था, लेकिन उसकी कुछ शर्त थी। पहली शर्त ये कि अकबर को अनारकली के नाम की एक कब्र बनानी होगी और दूसरी शर्त अकबर को माफ़ी मांगनी होगी कि उसने अनारकली के साथ जो किया वो गलत किया था। सबको यही लग रहा था कि अकबर इस शर्त को मान लेगा और सलीम वापस आ जाएगा, लेकिन अकबर की तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ने लगती है और वो कुछ भी फैसला लेने के काबिल नहीं रहते। इसलिए अब अकबर की जगह रुकैया सारे फैसले लेने वाली थी, जब तक अकबर ठीक नहीं हो जाता। रुकैया सलीम की शर्तों को नहीं मानती और उसका कहना था कि अगर सलीम लड़ाई चाहता है तो वो भी उसे लड़ाई करके ही जवाब देंगे। मान सिंह रुकैया को समझाता है कि जंग से कुछ भी हासिल नहीं होगा, दोनों के सैनिकों की मौत हो जाएगी, इससे अच्छा वो समझौता कर ले। लेकिन रुकैया इसके लिए मना करती है। रुकैया और अबू फजल प्लान बनाते हैं कि मौका मिलते ही वो सलीम को मार देंगे। तो वही मेहरुनिसा अपने भाई की बेटी यानी कि फ्यूचर मुमताज़ के साथ बातें कर रही थी। तभी अचानक मेहरुनिसा के पेट में दुखता है और वो समझ जाती है कि वो शेर अफगान के बच्चे की माँ बनने वाली है। अकबर की तबीयत बहुत खराब हो चुकी थी और खुर्रम उसका बहुत अच्छे से ख्याल रख रहा था, लेकिन वो समझ नहीं पा रहा था कि अकबर सही है या सलीम। अगर उसे साथ देना होगा तो वो किसका साथ देगा। अबू फजल को पता चल गया था कि मेहरुनिसा ही सलीम को सारी चिट्ठियां भेजती है, इसलिए वो जाकर रुकैया को सब कुछ बता देता है। वो सलीम को मारने के लिए एक आदमी को भेजते हैं, लेकिन सलीम उस आदमी को ही मार देता है। पहले सलीम को लगता है कि ये सब कुछ अकबर कर रहा होगा, लेकिन मेहरुनिसा का भाई उसे बताता है कि अकबर की तबीयत बहुत ज़्यादा खराब हो गई है और सारे फैसले रुकैया बेगम ही ले रही है। ये सुनकर सलीम समझ जाता है कि ये सब कुछ रुकैया और अबू फजल की चाल है। तो वही मेहरुनिसा प्रेगनेंसी की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान थी। वो सलीमा बेगम से अबॉर्शन की दवाई लेती है, लेकिन उसे खाने की हिम्मत नहीं होती। रुकैया मेहरुनिसा को धमकाती है कि वो सलीम से दूर रहे, अगर फिर से मेहरुनिसा ने ऐसा कुछ किया तो रुकैया उसकी जान ले लेगी। ये कहकर रुकैया मेहरुनिसा के बाल काट देती है। अबू फजल सलीम के पास समझौता करने जाता है, लेकिन एक्चुअल में उसका प्लान था कि वो सलीम को मार देगा। वो वहां पर राजा अमर सिंह को भी बुलाता है और सलीम को मारने के लिए उसके महल पहुंच जाता है। लेकिन अबू फजल को यह नहीं पता था कि सलीम और अमर सिंह दोनों दोस्त हैं। अमर सिंह अबू फजल को मार देता है ताकि वो फिर कभी सलीम को मारने की हिम्मत ना करे। मेहरुनिसा को पता चलता है कि रुकैया ने अबू फजल को सलीम को मारने के लिए भेजा है, इसलिए मेहरुनिसा खुर्रम के पास जाते हैं और उसे अकबर को जगाने के लिए कहती है। खुर्रम अकबर को सब कुछ बता देता है और अकबर उठकर हरम में आता है। तब रुकैया जोधा और सलीम को मारने की धमकी दे रही थी। अकबर जब ये सुनता है तो वो रुकैया को बहुत डांटता है और उसे कहता है कि आज के बाद वो कोई भी फैसला नहीं ले सकती। तो वही मुमताज़ और खुर्रम यानी कि फ्यूचर शाहजहां एक दूसरे को पसंद करने लगे थे।
अकबर जब सो रहा था तो उसे अपनी कुछ पिछली बातें याद आती है, जब उसने अनारकली को पहली बार देखा था। एक्चुअली कई साल पहले उसने अनारकली को पकड़ा था। उसने एक जगह जंग की थी और अनारकली के पापा जंग में हार गए थे। जब अकबर अनारकली को देखता है तो वो उसके साथ रेप करता है, लेकिन जब बैरम खान को इस बारे में पता चलता है तो वो अकबर पर बहुत गुस्सा करते हैं। एक्चुअली बैरम खान ने ही अकबर की परवरिश की थी। अकबर उनसे कहता है कि उन्होंने सिर्फ परवरिश की है, वो उसके पिता नहीं है जो उस पर हुक्म झाड़ेंगे। बैरम खान अकबर को समझाता है कि अगर कभी अकबर हार गया और बाकी के राजाओं ने अकबर के घर की औरतों के साथ यही सब कुछ किया तो अकबर को कैसा लगेगा। अकबर इस बात से बहुत गुस्सा होता है और वो बैरम खान को मार देता है। बैरम खान मरने से पहले अकबर को कहता है कि उसकी वाइफ सलीमा बेगम का ध्यान रखे, क्योंकि बैरम खान के बाद वो बिल्कुल अकेली हो जाएगी। इसलिए तब अकबर ने सलीमा बेगम के साथ शादी की थी। जोधा चाहती है कि सलीम को अब आगरा वापस आ जाना चाहिए और अपना तख्त संभालना चाहिए, इसलिए वो वापस बुलाने के लिए उससे मिलने इलाहाबाद जाने वाली थी। मेहरुनिसा कहती है कि वो भी उसके साथ जाएगी। मेहरुनिसा चाहती है कि खुर्रम भी उनके साथ चले, इसलिए मेहरुनिसा मुमताज के पास जाती है और उसे कहती है कि वो जानती है खुर्रम और मुमताज एक दूसरे को पसंद करते हैं और अगर वो चाहे तो खुर्रम को इस शादी के लिए मना भी सकती है, बस खुर्रम को उनके साथ इलाहाबाद आना होगा। मुमताज कहती है कि वो खुर्रम को मना लेगी कि वो उनके साथ इलाहाबाद जाए। मेहरुनिसा जानती थी कि मुमताज अगर कुछ कहेगी तो खुर्रम जरूर मानेगा। तो वही अकबर बहुत ज्यादा गिल्टी फील कर रहा था। वो आकर सलीमा बेगम को बताता है कि बैरम खान को उसने खुद मारा था, लेकिन सलीमा ये बात पहले से जानती थी और वो अकबर को माफ कर देती है। जिसके बाद जोधा, मेहरुनिसा और खुर्रम सलीम से मिलने जाते हैं। सलीम उन सबको देखकर काफी ज्यादा खुश था। जोधा सलीम से कहती है कि उसे घर वापस आ जाना चाहिए, लेकिन सलीम का ऐसा कोई भी इरादा नहीं था। मेहरुनिसा सलीम को बता देती है कि वो शेर अफगान के बच्चे की माँ बनने वाली है, लेकिन सलीम को इस बात से ज्यादा फर्क नहीं पड़ता क्योंकि उस बच्चे में मेहरुनिसा का भी तो खून है। मेहरुनिसा चाहती है कि सलीम भी उनके साथ आगरा चले, लेकिन सलीम इस बात के लिए तैयार नहीं था। वो जानता है कि अकबर उसे अगला बादशाह नहीं चुनेगा। तो मेहरुनिसा सलीम से कहती है कि वो खुर्रम को यही रख ले और बादशाह से कहे कि उसने खुर्रम को कैद करके रखा है। एक्चुअली इसी वजह से मेहरुनिसा खुर्रम को यहाँ लेकर आई थी, लेकिन सलीम अपने बेटे के साथ ऐसा नहीं करना चाहता था। आखिर सबके रिक्वेस्ट करने पर सलीम आगरा आने के लिए मान जाता है। वो सब लोग एक बड़ी सी बोट में आगरा के लिए निकलते हैं। जब सलीम आगरा आता है तो वो अकबर से मिलता है।
सलीम और अकबर अभी भी एक दूसरे पर गुस्सा थे, लेकिन सबसे ज़्यादा गुस्सा था खुसरू। खुसरू और सलीम के बीच में बहुत लड़ाई होती है और खुसरू नहीं चाहता कि सलीम अगला बादशाह बने। उस रात सलीम और मेहर इंटीमेट होते हैं तो वही बाप और बेटे का झगड़ा देखकर अकबर की तबीयत और ज़्यादा बिगड़ गई थी। अकबर अब समझ गया था कि वो ज़्यादा देर तक ज़िंदा नहीं रहेगा, इसलिए वो खुरम को मिलने के लिए बुलाता है। जब रुकैया को पता चलता है कि अकबर ने खुरम को बुलाया है तो वो खुसरू से कहती है कि उसे भी वहाँ जाना चाहिए, कहीं अकबर खुरम को अगला बादशाह ना घोषित कर दे। अकबर खुरम से पूछता है कि अगर वो बादशाह बनेगा तो वो क्या करेगा। खुरम का कहना था कि वो जंग वगैरह में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है। खुरम का कहना था कि मोहब्बत एक ऐसी चीज है जिसे सब कुछ जीता जा सकता है। तभी वहां पर खुसरू, सलीम और मान सिंह भी आते हैं। अकबर का आखिरी वक्त आ गया था और वो अगला बादशाह चुनने वाले थे, लेकिन उनकी आवाज बाहर नहीं निकल रही थी। वो मेहरुनिसा के पापा के कान में कुछ बोलते हैं और वहीं पर उनकी मौत हो जाती है। सब लोग ये सोच रहे थे कि अकबर ने बादशाह किसे बनाया होगा। सब लोग मेहरुनिसा के पापा का बोलने का इंतजार कर रहे थे। तब वो बताते हैं कि अकबर ने सलीम को एज अ बादशाह चुना है। सलीम खुद भी ये सुनकर काफी ज्यादा शौक था, क्योंकि अकबर सलीम को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता था। लेकिन खुसरू बहुत गुस्सा था क्योंकि वो सलीम को एज अ बादशाह नहीं देख सकता था। अकबर के अंतिम यात्रा की तैयारी होती है, लेकिन तभी खुसरू उन पर हमला करता है। लेकिन सलीम के पास बहुत ज्यादा सैनिक थे, इसलिए खुसरू वहां से भाग जाता है। सलीम अभी खुसरू को नहीं पकड़ना चाहता क्योंकि सबसे पहले वो अकबर को आखिरी श्रद्धांजलि देना चाहता था। सब कुछ हो गया था और अब सलीम लाहौर जाने वाला था ताकि वो खुसरू को वापस ला सके। लेकिन सलीम जब लाहौर जाएगा तो यहाँ के फैसले लेने के लिए कोई चाहिए था, तो सलीम ये जिम्मेदारी मेहरुनिसा को देता है, यानी कि मेहरुनिसा मलिका हिंद बन गई थी। मेहरुनिसा इससे काफी खुश होती है क्योंकि जो उसे चाहिए था अब वो उसे मिल चुका है। तो वही रुकैया टेंशन में थी क्योंकि सलीम बादशाह बन चुका है, यानी कि वो रुकैया की कोई बात नहीं सुनेगा। रुकैया चाहती है कि वो ब्रिटिशर्स के साथ ट्रेड करे ताकि रुकैया के पास बहुत पैसे आए और वो यहाँ से कहीं निकल सके। रुकैया जब ब्रिटिशर्स के साथ मीटिंग कर रही थी तभी वहां पर मेहरुनिसा आती है। एक्चुअली सलीम ने जाने से पहले मेहरुनिसा को एक नया नाम दिया था, नूर जहां। वो रुकैया को जेल में डाल देती है क्योंकि रुकैया ने ही तो सलीम पर पहले हमला करवाया था, जिसके बाद वो खुद ब्रिटिशर्स के साथ मीटिंग करती है। तो वही सलीम नहीं चाहता कि वो खुसरू के साथ जंग करे। वो मानसिंह से कहता है कि वो जाकर खुसरू से समझौते की बात करे, क्योंकि सलीम नहीं चाहता कि वो अपने बेटे को ही मारे। मानसिंह भी यही करता है और खुसरू के पास समझौते का संदेश लेकर जाता है। लेकिन खुसरू की एक शर्त थी कि सलीम को उनकी एक सिपाही के साथ लड़ाई करनी होगी। अगर सलीम जीत गया तो ताज सलीम का, लेकिन अगर वो हार गया तो ताज खुसरू का होगा। सलीम को जब इस बात के बारे में पता चलता है तो वो ये लड़ाई के लिए तैयार था। तो वही मलिका हिंद बनने के बाद मेहरुनिसा के तेवर पूरी तरह से बदल गए थे, यहाँ तक कि वो अपने भाई और पिता को भी ज्यादा अहमियत नहीं दे रही थी।
उसके पिता उसे बताते हैं कि अकबर ने सलीम को एज ए बादशाह नहीं चूज़ किया था। एक्चुअली अकबर ने खुरम का नाम लिया था, लेकिन मेहरुनिसा के पापा को लगा कि खुरम और खुसरू काफ़ी ज़्यादा छोटे हैं, इसलिए उन्होंने सलीम का नाम लिया। जब वो दोनों ये बातें कर रहे थे, मुमताज़ उनकी सारी बातें सुन लेती है। जब मेहरुनिसा मुमताज़ को आवाज़ लगाती है तो मुमताज़ वहाँ से भाग जाती है। मुमताज़ खुरम को बताती है कि अकबर ने सलीम को अगला बादशाह नहीं चूज़ किया था, उसके दादाजी ने झूठ बोला है। खुरम ये सारी बातें सलीम को बताना चाहता था, लेकिन मुमताज़ उसे रोकती है, क्योंकि खुरम की जान को खतरा था। वो खुरम से कहती है कि उन दोनों को यहाँ से भागना होगा, नहीं तो वो दोनों ही मारे जाएँगे, जिसके बाद वो दोनों वहाँ से भाग जाते हैं। इस बात पर मेहरुनिसा का भाई मेहरुनिसा पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा था कि उसने तख्त के लिए मुमताज़ का यूज़ किया, लेकिन मेहरुनिसा के तेवर अब बहुत ज़्यादा बदल चुके थे। वो एक आदमी को उन दोनों के पीछे भेज देती है। तो वही लाहौर में खुसरू के सिपाही और सलीम के बीच में जंग होती है। खुसरू का सिपाही बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग था, फिर भी सलीम उसे हरा देता है और अब ताज सलीम का था, लेकिन खुसरू अभी भी सलीम को बादशाह नहीं मानता, इसलिए खुसरू को बंदी बनाकर आगरा लेकर आते हैं। अब सलीम को अकबर का तख्त और ताज दोनों ही मिलते हैं। सलीम सबसे कहता है कि उसे धोखा देने वालों को वो माफ़ नहीं करेगा। रुकैया सलीम से बहुत माफ़ी मांगती है, लेकिन सलीम उसे माफ़ नहीं करता। तो वही खुसरू अभी भी ये मानने के लिए तैयार नहीं था कि सलीम बादशाह बन चुका है। इससे सलीम काफ़ी गुस्सा होता है और खुसरू की दूसरी आग भी फोड़ देता है। एक बाप अपने बेटे के साथ ऐसा कर सकता है, ये देखकर मेहरुनिसा के पापा को लगता है कि उन्होंने सलीम को बादशाह बनाकर गलती कर दी, लेकिन अब उनके हाथ में कुछ भी नहीं बचा था। तो वही अकबर ने मरने से पहले सलीमा बेगम को एक चिट्ठी दी थी। उस चिट्ठी में एक जगह का नक्शा था। सलीमा बेगम उस जगह पर जाती है तो वहाँ पर एक लेटर रखा था, जिसमें अकबर ने लिखा था कि उनकी तीनों बेगम ने उनका बहुत साथ दिया, हमेशा उनके साथ खड़ी रही, इसलिए वो उनके शुक्रगुजार है। उन्होंने खुरम को अगला बादशाह चूज़ किया है, क्योंकि वो जानते हैं खुरम हमेशा मोहब्बत से सब कुछ करेगा, वो किसी के साथ नाइंसाफी नहीं होने देगा। ये पढ़कर सलीमा बेगम काफ़ी शौक थी, क्योंकि बादशाह तो सलीम बन गया था। तभी हम देखते हैं मुमताज़ और खुरम समुद्र किनारे के एक छोटे से घर में रह रहे थे। तभी खुरम रेत से ताजमहल बना रहा था। तब वो मुमताज़ से कहता है कि वो उसके लिए एक ऐसा ही महल बनवाएगा और उसे नाम देगा मुमताज़ महल। तभी वो मुमताज़ को भी उसका नाम देता है, यानी कि मुमताज़, जिसका मतलब था कोई खास। वो मुमताज़ से कहता है कि वो संगे मरमर का ऐसा ही महल बनवाएगा, सिर्फ़ और सिर्फ़ मुमताज़ के लिए। तब मुमताज़ खुरम को बताती है कि अकबर ने अगला बादशाह खुरम को चूज़ किया था। तभी वो देखते हैं उनकी तरफ़ ब्रिटिशर्स की बड़ी बड़ी बोट्स आ रही थी और दूसरी तरफ़ से वो आदमी आ रहा था जिसे मेहरुनिसा ने उन दोनों को पकड़ने के लिए भेजा था। और यहीं पर ताज का ये सीज़न एंड हो जाता है। तो अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, comment, शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। Thanks for watching the video.